Hi everyone, welcome to Jha kitchen. Jha kitchen में मैं आज शेयर करने वाली हूँ आपसे girls birthday special Barbie doll cake की रेसिपी और साथ में ही इसका पूरा decoration. तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कुकर को गर्म कर लिया है और सीटी को निकाल दिया है। तो मीडियम फ्लेम पे सात से आठ मिनट तक प्रीहीट करेंगे। और सबसे पहले हम केक टिन की तैयारी कर लेते हैं, जिसमें हम बेक करने वाले हैं। तीन चार बूंद ऑयल डालकर इसको हम ग्रीस कर लेंगे और इसके ऊपर हम लगाएँगे एक बटर पेपर और इसको अच्छी तरह से सेट कर लेंगे। और जो ब्रश में ऑयल लगा हुआ है उससे ऊपर भी ग्रीस कर देंगे। केक टिन रेडी हो गया है। और यहाँ पे मैंने लिया है चॉकलेट फ्लेवर का चार पैकेट biskit. तो मिक्सर ग्राइंडर के जार में सारे बिस्किट्स को हम तोड़कर डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने biskit को तोड़ लिया है और अब इस biskit में हम डालेंगे दूध। तो ये नॉर्मल टेम्परेचर का उबला हुआ दूध है, ना ही गर्म है और ना ही ठंडा है। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे और बस दूध इतना ही डालना है जिससे कि ये ऐसा टेक्सचर बन जाए। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो दूध धीरे धीरे डालें। और एक पैकेट डालेंगे इसमें eno. अब eno के ऊपर एक टेबलस्पून दूध eno को एक्टिव होने के लिए। और ये देखिए झाग, और यही झाग है जिससे कि हमारा केक अच्छी तरह से फूलेगा। और वन थर्ड कप दूध अभी भी बचा हुआ है, सॉरी वन फोर्थ कप। तो थ्री फोर्थ कप हमारा दूध लग चुका है और वन फोर्थ कप बचा हुआ है। तो हमारा बैटर रेडी है। और अब हम इस मिक्सचर को पोर करेंगे केक टिन में, या फिर कोई भी एल्युमिनियम का बर्तन हो आपके पास उसमें आप बेक कर सकते हैं। एल्युमिनियम का बेक करने के लिए परफेक्ट होता है। और इसके बबल्स को हम हटा देंगे और थोड़ा सा टैप कर देंगे जिससे कि सामान रूप से फैल जाए। और यहाँ पे हमारा कुकर भी गर्म हो चुका है, तो इसके ऊपर हम लगा देंगे एक स्टैंड या फिर कटोरा प्लेट को उल्टा करके रख देंगे। और इसमें हम केक टिन को डाल के ढक्कन बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम दो मिनट रहने देंगे और उसके बाद फ्लेम को लो करके तीस मिनट के बाद चेक करेंगे।
और यहाँ पे हमारे तीस मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक कर लेते हैं। तो ऊपर से तो लग रहा है, पर फिर भी हम टूथपिक डालकर देख लेते हैं। तो ये टूथपिक हमारा गीला निकला है, इसमें बैटर लगा हुआ है केक का, इसका मतलब ये भी कच्चा है तो 10 मिनट और रखते हैं। और ये 10 मिनट के बाद, यानी कि 40 से 45 मिनट के बाद अब हम चेक कर लेते हैं। और यहाँ पे हमारा टूथपिक क्लीन निकला है, सूखा निकला है, इसका मतलब केक बेक हो चुका है। तो अब हम फ्लेम, गैस को बंद कर देंगे और इसी तरह से पाँच मिनट छोड़ देंगे और फिर उसके बाद केक को निकाल के ठंडा करेंगे। और यहाँ पे पाँच मिनट के बाद हमने केक को निकाल लिया है और ठंडा करने के लिए ढक के छोड़ देंगे। और अच्छी तरह से अब हमारा केक ठंडा हो चुका है और ये देखिए ठंडा होने के बाद ये ऑलरेडी किनारों को छोड़ देता है, बर्तन से अलग होने लगता है। बस थोड़ा सा चाकू के पीछे वाले भाग से इस तरह से हम घुमा देंगे और इसके ऊपर हम एक प्लेट रखेंगे और थोड़ा सा टैप करेंगे और ये ईज़िली हमारा केक बाहर आ गया। अब हम बटर पेपर को रिमूव करेंगे और ये देखिए ये मस्त spongy super soft chocolate cake बनकर रेडी हो चुका है। इसको हम पलट के सीधा कर लेते हैं। और अब हमने लिया है यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल और इसमें डाल रहे हैं हंड्रेड ग्राम डार्क compound या इसकी तरह डार्क, इसकी जगह डार्क compound की जगह आप डार्क चॉकलेट भी ले सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे दो टेबलस्पून milk और इसको डबल बॉयलर की सहायता से हम मेल्ट कर लेते हैं। हमने यहाँ पे रखा है एक स्टैंड और इसके ऊपर हम केक को ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके नीचे लगाएंगे हम एक प्लेट। और जो हमने चॉकलेट को मेल्ट करके रखा था डार्क compound को इसके ऊपर पोर करेंगे। तो स्लोली स्लोली हर जगह पे फैलाते हुए हमको पोर करना है। थोड़ा हाइट से पोर करना है ताकि सब जगह सामान रूप से फैल जाए। और प्लेट हमने इसलिए लगाया है ताकि हमारा जो चॉकलेट है वो बिल्कुल वेस्ट ना हो, प्लेट में जमा हो जाए।
तो अब हमने यहाँ पे लिया है वेफर्स, प्लेन वेफर्स, और इसकी हाइट केक से ज़्यादा है तो हम इसको बीच से कट कर लेंगे और इसका यूज़ हम करेंगे केक का साइड में डेकोरेट करने के लिए। तो अभी ये इसके हाइट का हो गया है। तो अब चॉकलेट के ऊपर हम चिपका देंगे वेफर्स को इस तरह से। और हमने यहाँ पे दो कलर के वेफर्स यूज़ किए हैं, ऑरेंज और येलो। तो दो दो पीस ऑरेंज और दो दो पीस येलो कलर का वेफर्स लगा रहे हैं। तो ये बहुत ही अच्छा दिखने वाला है इससे कलरफुल। और इसी तरह से हम पूरे केक में लगा देंगे साइड में। और यहाँ पे हमने वेफर्स को लगा दिया है। चॉकलेट की वजह से ये इजली स्टिक हो रहा है इसमें। और अब इसके ऊपर हम लगाएंगे decoration के लिए पेपर वाला Barbi doll. तो इस तरह के डॉल इजली आपको जहाँ पे बेकिंग का सामान मिलता है मिल जाएगा decoration के लिए। और यहाँ पे मैंने लिया है वाइट choco chips और इसको हम यूज़ करेंगे गैप को भरने के लिए साइड में और प्लस decoration के लिए। तो हमने बीच में भी थोड़ा choco chips लगा दिया है और बॉर्डर पे भी। तो अब हमारा केक बन के रेडी हो चुका है, Barbi doll cake. Thank you for watching.